होटल की पनीर आप लोग बहुत खाए होंगे, लेकिन आप लोग मेरे तरीके से बनाए खाएँगे तो होटल की पनीर खाना भूल जाएँगे। तो आप लोग प्लीज़ मेरे तरीके ज़रूर बनाइएगा, खाइएगा। हेलो दोस्तों, नमस्ते। और आप सब कैसे हैं? तो गुंजन की रसोई में आपका स्वागत है। तो हमने आप लोगों के लिए आज क्या बनाया है, आइए बनाना शुरू करते हैं। तो हमने ये गैस पे कढ़ाई रख के उसमें हम थोड़ा सा तेल डाल दे रहे हैं। तेल डालने के बाद ये थोड़ा सा हम जीरा डालेंगे, तेज पत्ता थोड़ा सा डालेंगे। इसमें जो है सौंफ है, काली मिर्च है और वो जावित्री है, उसको थोड़ा सा डालेंगे। ये तड़का देने के बाद ना बहुत अच्छी पनीर बन के तैयार होती है। तो आप लोग मेरे तरीके से पनीर ज़रूर बनाइएगा तो मुझे अच्छा लगेगा। ये हमने छः सात प्याज को मिक्सी में कच्चा ही पीस लिया है। पीस के इसको हम कटोरी में रख ले रहे लिए थे और इसको अब हम कढ़ाई में डाल के भूंज ले रहे हैं। और इस प्याज को खूब पकाएंगे, भूनते रहेंगे, प्याज खूब पक जाएगी। तो इसमें हमने थोड़ा सा हल्दी डाल दिया था और ये मटर डाल दे रही हूँ। तो हम एक कटोरी मटर लिए थे, आप कम और ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसको हम ढक के रख देंगे, अच्छे से पक जाएगा। और ये देखिए पक गया। अब इसमें हमने थोड़ा सा गरम मसाला एक चम्मच डाल दिया है। आप कम और ज़्यादा कर सकते हैं, तो हम एक चम्मच और डाल दिए हैं। अब इसको हम भूंज ले रहे हैं। भूंजने के बाद इसमें थोड़ा सा हम पानी डालेंगे, थोड़ा सा इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल दे रहे हैं। और अब भूनते भूनते देखिए कढ़ाई में नीचे ये छोड़ दिया है। अब इसमें हम दो टमाटर पीस के रखे थे, उसको भी डाल दिए हैं। और ग्रेवी जितनी अच्छी होती है उतना ही ज़्यादा पनीर अच्छा लगता है, टेस्ट भी लगता है, खाने में अच्छा भी लगता है। तो आप लोग प्रयास करिए, ग्रेवी बहुत अच्छी होनी चाहिए। एक कटोरी हमने पानी डाल दिया है, तो आप पानी अपने अनुसार कम और ज़्यादा कर सकते हैं। कितना आपको पनीर पतली पसंद है या सूखी पसंद है, उसी अनुसार पानी आप डाल सकते हैं। और पानी हमने डाल दिया है, अपने टेस्ट के अनुसार नमक डाल दिया है। तो आप लोग मेरे तरीके ज़रूर बनाइएगा, बहुत अच्छी बन के तैयार होगी। अब इसको हम ढक के रख दे रहे हैं। ढकने के बाद जो है दूसरी तरफ ये पनीर को हम काट ले रहे हैं। तो हमने एक पाव पनीर लिया है, आप इसे कम और ज़्यादा कर सकते हैं, एक किलो ले सकते हैं, आधा किलो। तो हमें एक पाव की आवश्यकता थी तो हमने एक पाव लिया है। और अब ग्रेवी बहुत अच्छी बन के तैयार हो गई थी और गाढ़ी भी हो गई थी। इसमें हमने ना तो बेसन मिलाया है ना ब्रेड मिलाया है, सिंपल तरीके से बनाया है। आप लोग ज़रूर बनाइएगा।
अब इसको हम धीरे धीरे चला देंगे। अगर आपको लगे पनीर फूट जा रही है तो आप लोग गर्म पानी करिएगा, उसमें थोड़ा सा हल्दी डालिएगा और पनीर डाल के निकाल लीजिएगा। तो पनीर एकदम कड़ी बनी रहेगी। हमने आपको ये टिप दे दिया है। दूसरी तरफ़ मेरी बन के पनीर तैयार हो गई। तो ये मेरे पास कटोरा है, हम उस कटोरे में ही दिखा रहे हैं। आप लोग के पास अगर बाउल हो तो आप उसमें भी दिखा सकते हैं, जैसे आपको पसंद आए। तो ये मेरी पनीर बन के तैयार हो गई है। पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करिएगा।
तो पसंद आए आप लोग को तो वायरल ज़रूर करिएगा।